गार्डनिंग में बहुत बहुत स्वागत है। अब हमारे यहाँ कल से ऐसी बारिश हो रही है, कानपुर में ज़बरदस्त पानी बरस रहा है, अभी भी उम्मीद नहीं है बंद होने की। बारिश इतनी तेज़ हुई और इतनी तेज़ हवाएँ चल रही हैं कि कुछ प्लांट्स मेरे ख़राब भी हो रहे हैं, कुछ टूट गए हैं। दिखाएँ अपने आज गार्डन का। ऐसी बारिश में आप लोग अपना गार्डन दिखाते हैं, क्या हाल हो गया है और किसके लिए कितना अच्छा। कभी खुशी कभी गम की तरह है, कुछ प्लांटों के लिए बहुत अच्छा है और कुछ प्लांटों के लिए नुकसान है। तो मैं अपना चलिए आज अपना गार्डन का थोड़ा overview भी दिखाती हूँ और कुछ प्लांटों का हाल चाल भी आपको बताती हूँ। ये सुंदर सुंदर फूलों से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। प्यारे प्यारे फूल हैं, जब गार्डन में हमारे प्यारे प्यारे फूल जब खिलते हैं, बारिश के मौसम में हो चाहे किसी भी मौसम में हो, गार्डन बहुत खूबसूरत लगता है। मैं ज़्यादातर अपने टेरेस पे अपने फ्लावर प्लांट्स को ज़्यादातर लगाती हूँ, चाहे वेजिटेबल्स हो चाहे फ्लावर्स हो, मैं सब कुछ कोशिश करूँगी आज आप लोगों को दिखाने की। ये देखिए मेरी कटिंग से लगे, सिर्फ मैं टेन टेन रुपीज़ के ये प्लांट लेके आई थी और देखिए मैंने ये गुलदावदी के अच्छे से लगा दिया। देखिए पिटूनिया के कितने फूल ख़राब हो गए, अभी भी बारिश हो रही है, थोड़ी देर के लिए बंद होती है फिर बरसने लगता है। रात भर बारिश हो बहुत हुई, बिजली बहुत ज़बरदस्त कड़की और देखिए गेंदे में इतना लोड हुआ फूलों पर कि फूल झुक गए हैं, पूरे फूल झुक रहे हैं। बड़े फूल तो बिल्कुल झुके पड़े हुए हैं और बिल्कुल है, इतना हैवी फूल वैसे भी होता है, ऊपर से बारिश का पानी उस पर ऑब्जर्व कर लेते हैं, तो काफ़ी प्लांट्स मेरे ख़राब हो रहे हैं, टूट गए हैं। इतनी तेज़ हवाओं में टूट जाते हैं। ज़्यादा लॉन्ग जितने प्लांट्स, लंबे प्लांट्स होते हैं, अक्सर वो प्लांट जब तेज़ हवाएं चलती हैं वो टूट जाते हैं। और इसमें हम क्या क्या ऐसी बातें या ऐसी जानकारी है जिससे हम कोशिश करेंगे आप लोगों को भी हेल्प मिले। देखिए कितने प्यारे प्यारे फूल खिले हुए हैं जब गार्डन में, और इस टाइम आप जाइए अपने गार्डन में, जब फूलों से आपका गार्डन भरा हो तो बहुत खूबसूरत लगता है। तो देखिए प्यारे प्यारे गोल्ड मैरीगोल्ड, और ये बहुत आसानी से लगने वाली। अब देखिए मेरे एक छोटा सा मैरीगोल्ड में जो मैं फाइव रुपीज़ में सिर्फ प्लांट्स लेके आई थी और उनको मैंने लगाया था। देखिए छोटे से ही फ्लावरिंग उसमें बहुत अच्छी है, कुछ मिनी आते हैं कुछ लॉन्ग होते हैं, तो हर वैरायटी के मैरीगोल्ड आते हैं। वैसे हर प्लांट में अब काफ़ी वैरायटी मिलने लगी हैं, पहले तो एक ही दो वैरायटी आती थी। और देखिए ये टूट गया है एक मेरा प्लांट। और देखिए सीडलिंग बहुत अच्छे से सर्वाइव करेगी कि एक दो दिन अगर लगातार बारिश होती रहेगी तो सीडलिंग ख़राब होने के लिए प्लांट छोटे ज़्यादातर ख़राब होने के बाद पानी देते हैं। देखिए कितने खुश हैं मेरे प्लांट्स। और देखिए ये जब इनके प्लांट्स की लीव्स साफ़ हो जाती है तो एयर प्यूरीफाई करने में इनको बहुत सहायक मिलती है। जब धूप इन पे पड़ती है और धूल हो जाती है, ज़्यादा से ज़्यादा तेज़ धूप होती है या तो धूल जम जाती है तो प्लांट्स ख़राब हो जाते हैं, वो सांस नहीं ले पाते हैं। तो उनके लिए लीव्स भी धोना बहुत ज़रूरी होता है, साफ़ हो जाती है बारिश के पानी से। और देखिए कितने खुश है, तेज़ हवा, देखिए काफ़ी प्लांट्स मेरे तेज़ हवा की वजह से गिर गए हैं। काफ़ी स्टिक हम जिसको मैंने पूरा पीछे बांध रखा है इसको अच्छे से स्टिक से तो बना हुआ है, अगर दीवार ना हो तो काफ़ी प्लांट्स ख़राब हो जाते हैं। तो ये देखिए प्लांट्स कितने अच्छे और कितनी अच्छी इसकी ग्रोथ हो रही है। बारिश के पानी में काफ़ी प्लांट्स बहुत अच्छे हो जाते हैं, खूबसूरत भी लगते हैं और जो धूल उन पे लग जाती है वो धुल जाती है। तो प्रदूषण के लिए बारिश बहुत अच्छी होती है।
अगर लगातार बारिश पड़ होती है तो प्लांट हमारे ख़राब हो जाते हैं। देखिए कितने अच्छे से शाइनिंग दे रहा है प्लांट्स। और छोटे छोटे तो कुछ प्लांट्स हैं जो हम लोग विंटर में लगाते हैं, जो उन्हें पानी बिल्कुल ना के बराबर। देखिए कितने खूबसूरत, बस ये है कि थोड़ा झुक गए हैं फूल बारिश के पानी के लोड के वजह से। ये बहुत नाजुक तो होते ही हैं और काफ़ी फूल झड़ जाते हैं कि तेज़ हवाएँ चल रही हैं। अभी तो काफ़ी हवा थमी हुई है। देखिए पूरा प्लांट से जैसे लग रहा है एकदम हैवी बारिश से सारी लीव्स ख़राब हो गई हैं इसकी और गिर गई हैं। चलिए ठीक हो जाएगा। ये देखिए मेरा ये नुकसान ये हुआ है कि मेरा अच्छी इस पर हैवी अच्छे से बड़े बड़े टमाटर आ रहे हैं और वो पूरा स्टिक्स यहाँ से टूट गई है। इतना लोड रहा और इतनी तेज़ हवा चली है कि प्लांट्स कई मेरे टमाटो के ख़राब हो गए हैं। देखिए इस तरह से देखिए कितने ज़्यादा ख़राब हो गए हैं। अब क्या किया जाए, इनका तो कुछ ना कुछ किया जाएगा। और स्टिक भी बाँध रखी थी तब भी इतनी तेज़ हवाएँ चली हैं और लोड रहता है, बारिश के पानी इस पर लोड हो गया तो काफ़ी प्लांट झुक गए हैं। देखिए कितने प्लांट झुके, पूरा झुका पड़ा है और ये ज़्यादा सही करने से टूटने का भी बहुत डर है। स्टिक से हट जाते हैं, बाँध देते हैं तब भी स्टिक इसकी, इसके टमाटर भी इसमें लगे हुए हैं, ऊपर से इसमें लोड है पानी का। तो देखिए कितना झुका, ये सब ठीक करना पड़ेगा कि मैं हर चीज़ में जो फालतू चीज़ कोई भी मिलती है मैं अपने घर में उसमें कुछ ना कुछ लगा लेती हूँ और उससे मुझे अच्छा भी लगता है और न्यू चीज़ हो जाती है, न्यू प्लांट्स तैयार हो जाते हैं और उसका जो चीज़ हमारे यहाँ बेकार जाती है, कबाड़ में जाती है, हम उसका यूज कर लेते हैं। तो ये भी बहुत ज़रूरी है, आपको कोई भी चीज़ मिले ज़्यादातर इसमें कोशिश कीजिए ड्रेनेज थोड़ा अच्छा बनाइए। देखिए मेरा कितना बढ़िया अनार की ग्रोथ अब अच्छी हो रही है। लेमन भी बहुत खुश है, न्यू लीव्स निकाल रहे हैं, उनको बारिश का पानी मिल गया है। दो दिन से अभी भी संभावना है आगे बारिश होती ही रहेगी, दो तीन दिन तो बारिश लग रहा होगी, इसलिए कि और प्लांटों को अभी कुछ एक दो दिन के पानी से प्लांट से बस तेज़ हवाएँ ना चलें तो ख़राब नहीं होंगे। कि बारिश हमारे पेड़ों के लिए अमृत है, हम सबके लिए अमृत है, हम सबके लिए बहुत यूज है। और कुछ ये है बस थोड़ा सा हमारे किसानों को नुकसान हो जाता है कि फसलें उनकी तैयार हैं, कट रही हैं, कुछ बो रहे हैं, तो बस थोड़ा सा उनको फ़र्क पड़ जाता है। भाई हमारे उस बहुत उनकी मदद होती है, वो नहीं लगाएँगे तो हम लोग को कैसे सब चीज़ मिलेगी। तो इससे गार्डन के लिए भी तो प्लांट्स के लिए पानी अच्छा है, मत ज़्यादा नहीं अभी अच्छा। और देखिए पाम भी मेरा खुश हो गया नहा धो के, कितना अच्छे से उसने खूब अच्छे से शावर लिए। और बारिश का पानी जब इसमें पड़ता है तो प्लांटों में ताजगी आ जाती है बहुत अच्छी सी। और खूबसूरत फूल देखिए, फूल भी खूब सारे खिले हुए हैं इस टाइम और बहुत अच्छे लगते हैं जब प्लांट्स हमारे फूलों के तैयार होते हैं और उनमें फूल खिलते हैं। ये तो प्लांट आपको हर बारह महीना फूल देता है, हमेशा इस प्लांट में आपको जट्रोफा में हमेशा फ्लावर प्लांट्स अच्छे मिलते हैं। देखिए इसके सारे काफ़ी फूल जिसके झुक गए बारिश की वजह से। अब इसकी मैं पिंचिंग, तो इन प्लांटों कोई भी फ्लावर प्लांट्स से पिंचिंग करना बहुत ज़रूरी है। ये मेरा गवावा भी, भी इसमें अच्छी सी फ्लावरिंग हो रही है, न्यू न्यू लीव्स आ रही है, न्यू न्यू फ्लावर्स कलियाँ आ रही हैं। और दिखाती हूँ मैं अभी आपको छोटा सा अपना फ्रूट्स भी दिखाऊँगी। ये देखिए कितना प्यारा कलर लग रहा है, इसमें सारा रेडी हो गया है, कलियों से भर गया है, फूल खिलना स्टार्ट हुए। एक फूल इसका कम से कम एक हफ्ता रहता है, भर नाजुक तो बहुत है मगर इसमें इतना अच्छी से ग्रोथ बनी रहती है, इसके फूल बना रहता है कितना। देखिए मेरा छोटा सा गवावा अभी छोटा सा है और भी फ्लावरिंग हो रही है। प्लांट के हिसाब से फ्लावरिंग ठीक है। मैं छोटे जब कोई प्लांट बड़ा लगाती हूँ उसके आसपास मैं दूसरे कवर करने के लिए प्लांट्स लगा देती हूँ, बहुत अच्छी लगती है। ये मेरे क्रोटोन है, सॉन्ग ऑफ इंडिया है, कई प्लांट्स हैं, इनको भी अच्छे से देखिए बढ़िया सा कलर अच्छा है। ये बिल्कुल शेड में रहते हैं, इनको एक घंटे की धूप बस सिर्फ लगती है। मेरे कई फ्रेंड मुझसे पूछते हैं आप इसकी केयर क्या, केयर बिल्कुल नॉर्मल है, आप सिर्फ शेड एरिया में रखिए, ऐसी जगह रखिए बस बाहर की हल्की हल्की सी हवा आती रहे या बालकनी हो या टेरेस हो जहां आपके एक घंटे की धूप लग रही हो, और फिर उसके बाद ये बहुत अच्छा, ये प्लांट्स मुझे बहुत पसंद है। ये इसके लीव्स और इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। ये देखिए ये प्लांट्स बहुत अच्छा है। ये देखिए एक नुकसान ये भी हुआ कि मेरे जितने मैंने सलाद के प्लांट्स लगाए थे उनमें काफ़ी झुक गए हैं, काफ़ी टेढ़े हो जाते हैं। भाई बारिश है, क्या कर सकते हैं, कुछ प्लांट अच्छे होते हैं, कुछ ख़राब, अच्छा भी होता है, नुकसान भी हो जाता है थोड़ा बहुत, तो वो हम लोगों को करना पड़ता है। मगर ईश्वर पे, प्रकृति पे कभी गुस्सा नहीं दिखाना चाहिए। देखिए ये देखिए कितना अच्छे से ग्रोथ हो रही है। इसका नेक्स्ट वीडियो आने वाला है। बहुत अच्छे से मेरे कई फ्रेंड बहुत बार मुझे बोल चुके हैं कि इस पर एक वीडियो, एक सेपरेट वीडियो बना के डालिए, तो मैं कोशिश करूँगी इसका ज़रूर डालूंगी। और देखिए हरे भरे खूबसूरत प्लांट्स तैयार हैं, बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है इनकी, बहुत अच्छे से सर्वाइव कर रहे हैं। और प्लांट्स के लिए बहुत बढ़िया, देखिए इसमें चमक आ जाती है पानी से। मेरे ये और देखो इक्सोरा तो आप, आप एक बार लगाएंगे तो आपको हमेशा इक्सोरा फ्लावर प्लांट्स फ्लावर देता है। हम मैं जब से इस प्लांट को लगाई हूँ आप कोई एक फ्लावरिंग ख़त्म नहीं होती। देखिए अभी इसकी झड़ के बारिश की वजह से झड़ गई है, दूसरी स्टार्ट हो जाती है। ये मेरा पिंक चांदनी है, कितनी क्यूट लग रही है। कई फूल इसके गिर गए हैं बारिश की वजह से, पूरा फूलों से भर जाता है, कितनी क्यूट से। मेरे पास वाइट चांदनी में डबल चांदनी के तो बारिश की वजह से कलियां देखिए ख़राब हो गई हैं, कुछ नुकसान झेलना पड़ता है। और ये देखिए ड्रेसिना कितनी खुश है, रंग बिरंगी लीव्स इसकी कितनी खुश महसूस होती है कि अच्छे से प्लांट ये मेरे देखो ग्रोथ हो रहे हैं। हॉली हॉक्स हैं, दोनों हॉली हॉक्स हैं मेरे, जब इसमें रेडी हो जाएंगे। ये मेरे सब मैंने सीडलिंग की है, कई प्लांट्स मैं ज़्यादातर सीडलिंग से लगाती हूँ, सीडलिंग करती हूँ, खुद लगाती हूँ। कुछ प्लांट्स मैं नर्सरी से बाय करके लाती हूँ। मेरे कई फ्रेंड एक स्टूडेंट ने पूछा था कि आप सारे प्लांट्स नर्सरी से बाय करती हैं? नहीं, मैं सारे नहीं करती हूँ, इतने सारे करूँगी तो मैं खुद ही तो सीखूँगी। मैं सारे ज़्यादातर मैं कोशिश करती हूँ। देखिए मेरी सीडलिंग एक लगी हुई है, अच्छे से इसमें ग्रोथ हो रही है। मैं ज़्यादातर अपने घर में काफ़ी प्लांटों की सीडलिंग कर लेती हूँ। हम हर सीडलिंग का अलग अलग टाइमिंग है, और मैं कोशिश यही करती हूँ कि मैं एक टाइम मैंने सीडलिंग कर दी है मैं जनवरी के लिए फ्लावरिंग के लिए, फिर सेक नेक्स्ट टाइम करूँगी आगे की सीडलिंग, तो एक दो एक डेढ़ महीने पहले से सीडलिंग कर लेना चाहिए, तो हमेशा आपके गार्डन में फूल ही रहेंगे। पिंचिंग मैं ज़रूर करती रहती हूँ, मेरे छोटा सा देखिए ज़्यादा बड़ा गार्डन नहीं है तो छोटा तो है, इसका ख्याल रखना पड़ता है थोड़ा बहुत। और पिंचिंग करने से फ्लावरिंग बहुत अच्छी आती है। सारे फूल ख़राब तो कुछ हो जाते हैं, देखिए इससे कितने फूल झड़ गए हैं, लीव्स भी बहुत अच्छी है। देखिए एक मेरा ये देखिए गुलदावदी तेज़ हवा के वजह से झुक गया। अब मैं इसको दीवार का सपोर्ट सोच रही हूँ दे दूँ, और उधर से ये बहुत अच्छे से लगा रही कि कितने कीड़ों ने लीव्स खा लेती है। कुछ कीड़ा ऐसा आता है वो लीव्स खा के बस उड़ जाता है, इस तरह से होता है, तो उसके लिए बचाना बहुत मुश्किल हो जाता है कभी-कभी। ये पिंक कलर का मुझे लग रहा है, मैंने इसकी कटिंग लगाई थी, मैं अपने फ्रेंड्स के यहाँ से कटिंग लेके आई थी और उसको लगाया था। देखिए कितनी अच्छी सी कटिंग तैयार भी हो गई थी और काफ़ी मैंने ये कटिंग डेढ़ महीने दो महीने पहले लगाई थी। देखिए इसमें पानी कितना, इसको इस प्लांट को पानी बहुत कम चाहिए होता है, तो देखिए पानी गिरने से लीव्स ज़्यादातर ख़राब होने चाहिए। इतने सारे प्लांट्स होते हैं, हम इसको हर प्लांट को अंदर नहीं रख सकते हैं। और फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी होती है। देखिए सही कितने सारे फूल गिर गए हैं। ये, ये देखिए मेरा प्यारा सा फ्लावर प्लांट्स है, बटरफ्लाई पेंजी, बहुत प्यारी अच्छी ग्रोथ हो रही, इनको ज़रूर लग। अभी देखिए इसमें आपको दिखेगा नहीं, छोटी सी वर्ड आ गई, फूल आने वाले हैं। किस कलर का मुझे लग रहा है, ये पिंक कलर में फ्लावरिंग आ रही है। इसमें सब मैंने सीडलिंग से करके, आप सीडलिंग टाइम से लगाइए, फिर देखिए पंद्रह अगस्त के बाद ज़्यादातर विंटर की जितनी फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं पंद्रह अगस्त के बाद उनको आप ग्रो करना शुरू कर दीजिए। बहुत से लोग कहते हैं कब ग्रो करना चाहिए, जितने विंटर को फ्लावर आपको चाहिए आप पंद्रह नवंबर से, सॉरी पंद्रह अगस्त से आप इनको सीडलिंग कर लीजिए और नवंबर तक बहुत अच्छी फ्लावरिंग के टाइम आ जाता है। तो देखिए मैंने कई प्लांट्स, इतने सीडलिंग हो जाती तो प्लांट्स हमारे बहुत सारे हो जाते हैं और पॉट बहुत कम पड़ जाते हैं। ये भी देखिए कितना प्यारा फूल खिला। इसके प्लांट्स आप बहुत कॉस्टली तो मिलते हैं, डेढ़ सौ रुपये में एक प्लांट्स मिलता है, मगर आप इसकी छोटी पौधे भी लेने जाएंगे तो सिक्सटी सेवेंटी एट्टी का तो मिल ही जाएगा। हम्म, और आराम से बहुत छोटे छोटे प्लांट्स भी मिलते हैं, बड़े प्लांट्स मिलते हैं, ग्रोथ होती बहुत अच्छी है। देखिए कितना खुश और कलर भी कितना प्यारा लग रहा है। बस ये है कि थोड़ा सा बारिश की वजह से फूल सारे झुक गए हैं, काफ़ी मेरे फूल प्यारे प्यारे झुके हुए हैं, मगर कलर बहुत क्यूट लग रहा है, बहुत अच्छा लगता है गार्डन में। कोशिश करिए सभी लोग अपने गार्डन में फ्लावर्स लगाएंगे, प्लांट्स लगाएंगे तो बहुत हमारी पृथ्वी को, जो हमारे प्रदूषण ज़्यादा बढ़ रहा है वो बहुत कंट्रोल में आ जाएगा और बहुत अच्छा लगता है। ज़्यादा केयर नहीं मांगते हैं ये प्लांट और बहुत अच्छी इनकी और लुक आता है, गार्डन में अच्छा लगता है। देखिए कितने प्यारे फूल लग रहे हैं। फूलों से किसी को लगाव ना हो तो हो ही नहीं सकता है, बहुत से कम लोगों जिन्हें फूलों से लगाव ना हो, तो बताइए कितने प्यारे। देखिए बहुत सारी बातें हो गई हैं और खूबसूरत खूबसूरत मैंने अपने गार्डन के आपको फूल भी दिखाए हैं। और कोशिश करती हूँ कि आप लोग भी इन प्लांटों को, विंटर के काफ़ी ऐसे प्लांट्स होते हैं जो हमने हमारे यहाँ सिर्फ पाँच चार महीने के लिए रहने समझ लीजिए आते हैं और फिर वो चले जाते हैं, फिर नेक्स्ट टाइम आते हैं। तो इस तरह से प्लांट्स में अगर फूल लगाएंगे, देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है रोज़ की तरह ये।
स्टॉक फ्लावर है इसका नाम और बहुत प्यारे कलर्स के आते हैं, बहुत ढेर सारे। इसकी कलर मुझे बहुत अच्छा लगा, हमारी स्टिक इसकी काफ़ी दिन तक रहती है। आप इसको पिंचिंग करिए फिर न्यू फ्लावर्स आ जाते हैं। देखिए एक फ्लावर्स प्लांट्स की मेरी इसमें भी फ्लावरिंग होने वाली है कि मैं कोशिश यही करती हूँ कि पूरी बास्केट भर जाए फूलों से। इस टाइम अगर आप लगा देंगे पूरी बास्केट तैयार हो जाएगी। ये देखिए मेरे खूबसूरत फूल कितनी अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है, प्यारी प्यारी फूल ख़राब तो होते हैं पर कोई बात नहीं, बारिश ख़त्म होगी, धूप फिर आ जाएगी, फिर अच्छे से फ्लावरिंग बहुत अच्छी होगी। बारिश का पानी भी बहुत ज़रूरी होता है प्लांटों के लिए, अमृत है। ये तो बातें सभी लोग जानते हैं कि पानी, बारिश का पानी हम सभी के लिए, हमारे प्लांट्सों के लिए अमृत साबित होता है। जब ज़्यादा होता है तो थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। तो नुकसान भी है, फ़ायदे भी हैं, दोनों मगर फ़ायदे ज़्यादा हैं। बारिश से फ़ायदे ज़्यादा हैं, नुकसान बहुत कम है। तो ये छोटा सा हरा भरा मैंने अपना प्लांट्स दिखाए हैं और अपने कुछ प्लांट्स भी ऐसे दिखाए हैं आपको, फूल भी दिखाए हैं प्यारे प्यारे। आप भी अपने गार्डन में एंजॉय कीजिए खूबसूरत फूलों के साथ, बढ़िया सा लुक बनाइए, फूल फूल ही आपके गार्डन में खिलते रहें, सभी के खिलते रहें, बहुत अच्छा रहे। और खूबसूरत फूलों से साथ मैं अलविदा लेती हूँ। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और इसके अकॉर्डिंग कोई भी जानकारी आपको लेनी है तो हमारे कमेंट्स कर सकते हैं हमारे कमेंट बॉक्स पे। टाइम कोशिश मैं जल्दी करती हूँ कि मैं अपने फ्रेंड्स को सारे जवाब जल्दी से जल्दी दे दूँ, पर थोड़ा सा वक्त लग जाता है। कोशिश यही करूँगी आपके जवाबों का मैं ज़रूर बताऊँ और कमेंट्स ज़रूर करूँ। और thank for watching my video. बहुत बहुत धन्यवाद जब आपने हमारा वीडियो देखा। Thank you so much.